नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। जम्मू की बात करें तो डुग्गर प्रदेश और डोगरी हमारी मातृभाषा आज के दौर में आज महत्व समझ, समझ रही है हर कोई, चाहे वो कलाकार हो चाहे किसी भी माध्यम से हमारी डोगरी भाषा को प्रमोट करने का प्रयास किया जा रहा है। जम्मू में शायद पहली बार Duggar star award 2023 होने जा रहा है और इस समय आप टीम जो देख रहे हैं, अ, सबसे पहले माइक जो जैक्सन है हमारे भाई, इन्होंने कई सारे लोगों को, अ, यानी प्लेटफॉर्म भी प्रदान किया है और आज इनकी पूरी टीम यहाँ पर मौजूद है। चलिए जानते हैं इस स्टार का क्या जो अवार्ड होने जा रहा है, क्या मकसद है। अ, भैया, आप खुद के साथ आप दूसरों को भी प्लेटफॉर्म दे रहे हैं और डोगरी को प्रमोट कर रहे हैं, जो मातृभाषा कहीं ना कहीं लुप्त होती जा रही थी, पर आज के दौर में आप लोगों के माध्यम से जो कि लोग समझ रहे हैं कि डोगरी भाषा हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण है, क्या कहेंगे अवार्ड के बारे में?
नमस्कार जी, तुं'दा सारें दा मता धन्नवाद आने दा, असें कवर करने दा, साढ़ी खबर लोकें तक पहुंचाने दा। ते एह् Duggar star award जेह्ड़ा 2023 ऐ, एह् इक सोच बनी कि एह् Duggar star award होना चाहिदा, जेह्ड़ा कि अज्ज तक, अ, जम्मू दी फिल्म इंडस्ट्री दे बिच जेह्ड़ा एह् Duggar star award नेहा होए दा। और साढ़ी टीम ने इक मीटिंग कीती कि अच्छे तरीके कन्नै पवन शर्मा भाई कन्नै मिलियै कि अस Duggar star award जेह्ड़ा एह् कराना, और इं'दा बी इक पी के एस फिल्म क्रिएशन ऐ, और जेह्ड़ियां आने आह्ले टाइम पर उ'नें मती सारियां फिल्मां करनियां न, इ'नें आर्टिस्टें कन्नै इ'नें रूबरू होना। और Duggar star award करवाने दा साढ़ा इ'यै मकसद ऐ कि जेह्ड़े साढ़ा मन्ने परमन्ने दे कलाकार न, साढ़े जन्म कोला पैह्लें दे बी केईं कम्म करा करदे न, और उ'नें लोकें गी प्रोत्साहन दिया जा। जेह्ड़े साढ़े, अ, पद्मश्री अवार्ड न, स्टेट अवार्ड न, नैशनल अवार्डी साढ़े लोक न, ओह्दे च राइटर न, एक्टर न, डायरैक्टर न, composer, singer, comedian, film maker, theatrist और आर्ट पेंटिंग आह्ले, और मते सारे लोक न जेह्ड़े जि'नें इस फील्ड बिच कम्म करा करदे न। खैर सारें गी अस अवार्ड ते देई निं सकदे, लेकिन जिन्नी साढ़ी टीम ने इक कोशिश कीती ऐ भाई इ'नें लोकें गी पैह्लें असें सम्मानित करना, और उसदे बाद जेह्ड़े, अ, अगली बार जेह्ड़े होर लोक जेह्ड़े एह्दे च इन्वाल्व होई जाङन, और उ'नें लोक जे टीम बनदी जाग और जे स्टार अवार्ड दा हिस्सा बनदे जाङन। और मेरी एह् विनती ऐ सारे जम्मू दे डुग्गर वासियें अग्गें कि 2 तरीक 3:30 बजे एह् प्रोग्राम शुरू होना ऐ।
यानी 2 अप्रैल की बात है।
हां, 2 अप्रैल गी 3:30 बजे एह् प्रोग्राम शुरू होना जेह्ड़ा Duggar star award. तुस सारे आओ और प्रोग्राम गी दिक्खेआ।
वेन्यू भी बता दीजिए।
अभिनव थिएटर जम्मू, संडे ऐतवार ऐ, छुट्टी आह्ला दिन ऐ, संडे पर आई सकदे ओ। सारे आओ, आराम कन्नै प्रोग्राम दिक्खो। और प्रोग्राम दी जेह्ड़ी ऐ ना ओह् तां गै सक्सैसफुल होई सकदा ऐ जद तक साढ़ी जम्मू दी जनता जेह्ड़ी ऐ ना ओह् आए, क्योंकि कला जेह्ड़ी ऐ ओह् लोकें बिच छुप्पी दी होंदी ऐ। कलाकार जेह्ड़ा ना ओह् आम जनता बिच्चा निकलदा ऐ ते ओह् अपने कल्चर दी जेह्ड़ा सेवा करदा ऐ। ते इ'यां गै जेह्ड़े सारे लोक इं'दा, अ, भ्राएं दा सारें दा आशीर्वाद जेह्ड़ा लब्भा करदा, सैह्योग मिला करदा ऐ। साढ़े जेह्ड़े स्पांसर टैला ज्वैलर ऐ, बाबा ट्रैवल ऐ, अ, वाइट हाउस ऐ और पॉलिसिस ऐ और पी के एस फिल्म क्रिएशन, काफी सारे लोक जेह्ड़े न साढ़े कन्नै जुड़े दे न और इं'दा आशीर्वाद ऐ, एह् सपोर्ट करा करदे न, तां करियै कि कल्ले अस एह् चीज़ नेईं कराई सकदे, क्योंकि एह् काफी सारा एह्दे च जेह्ड़ी ऐ, अ, लागत होंदी ऐ और तां गै होई सकदी ऐ जेल्लै सपोर्ट मिलै। और कोशिश ऐ कि अच्छा करगे ते साढ़े अपने डुग्गर वासियें दा नांऽ रोशन करगे।
जी चलिए पवन जी के पास आते हैं, पहले विक्रम जी के पास आते हैं। विक्रम जी, अ, ये अवार्ड का मकसद क्या है, किस तरह से ये मनोबल बढ़ाएगा हमारे उन कलाकारों का जो कि डोगरी को प्रमोट कर रहे हैं आज के दौर
आ, देखिए, मैं आपसे <clears throat> ये कहना चाहूँगा कि जो इस अवार्ड का मकसद जो है, हम अभी मकसद की बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ ये कहेंगे कि पहली बार पहली बार जम्मू में किसी ने, बेशक वो जे आर साहब हैं या कोई भी हो, किसी ने ये पहला एक बीड़ा उठाया है कि जिसमें एक Duggar star award करके, और जिसमें कोई वो नहीं रखे है, कोई डिफरेंसेस नहीं रखे हैं, मतलब किसी भी फील्ड से जो लोग हैं जो डुग्गर को रिप्रेजेंट करते हैं और डुग्गर में उन्होंने काम किया है, बेशक वो जैसे इन्होंने कहा थिएटर को लेकर है, फिल्म मेकिंग को लेकर, डांस को लेकर हैं, लिटरेचर को लेकर हैं, ड्रामा को लेकर हैं। और मैं तो ये भी कहूँगा कि आने वाले टाइम में जो भी इन्होंने Duggar star award की बात की है, उसमें जो वेरीगेटेड फील्ड्स के लोग हैं, जैसे कि आप समझ लीजिए कोई मेडिसिन से है, कोई सोशल कॉजेज़ से है, कोई डिफरेंट एनजीओज़ हैं जो अच्छा काम कर रहे हैं, वो सब उसमें इंक्लूड होते हैं। तो फिलहाल ये जो पहला स्टेप लिया गया है जे आर शर्मा जी की तरफ से, ये बहुत ही सराहनीय स्टेप है, क्योंकि अगर ऐसी चीज़ स्टार्ट हुई है तो ये कारवां फिर अब आगे आस्ता आस्ता आगे बढ़ता जाएगा, ठीक है ना। तो ये एक पहला अटैम्प्ट जो है जे आर शर्मा जी का बहुत ही सराहनीय है, और जिसमें कम से कम डिफरेंट फील्ड से जो लोग हैं अभी जिनके नाम सामने हैं, और हर साल ये जुड़ते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे, तो इस तरह से ये अवार्ड्स जो है आगे बढ़ते भी जाएंगे।
धन्यवाद। चलिए पवन जी के पास आते हैं। पवन जी, ये अभी शुरुआत है, it's a beginning, क्या लगता है आने वाले समय में आगे कारवां बढ़ता जाएगा, जैसे विक्रम सर जी ने कहा है?
जी हाँ, बिल्कुल बढ़ता जाएगा। ये हर साल शो करवाया जाएगा। उसमें फिर क्या रहेगा कि एक साल में जिस जिसने मूवीज़ बनाई हैं, अच्छे गाने किए हैं, अच्छे नाटक किए हैं, थिएटर किया है, उन लोगों को क्या किया जाए, हमारी टीम बनेगी एक, वो टीम डिसाइड करेगी इस चीज़ के लिए बेस्ट प्राइज़ के लिए। जैसे आप बॉलीवुड में देखते हो, बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया जाएगा, बेस्ट एक्ट्रेस का दिया जाएगा, कॉमेडियन का आता है, सपोर्टिंग रोल का आता है, वो सारे अवार्ड जो हैं वो फिर तब डिसाइड होंगे। वो एक हमारी सिलेक्शन टीम होगी, वो उसको डिसाइड करेगी और वो हर साल वो होता रहेगा।
जी, धन्यवाद। चलिए इनसे जान, जाने का प्रयास करेंगे। अच्छा लग रहा है, first time Duggar star award होने जा रहा है हमारे जम्मू में।
सबसे पहले तो आपका चैनल वालों का धन्यवाद जो हमें इतना सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग आपके बिना कुछ भी नहीं है। जब तक आप लोगों का सपोर्ट हमें नहीं मिलेगा तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। उसके बाद जैसे कि आप सबको अभी पता चला है कि जम्मू में फर्स्ट टाइम इतना बड़ा अवार्ड शो हो रहा है। सब जनता को भी खुशी है क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत ज़्यादा फेमस हो रहा है, सब लोगों के बीच में टीवी चैनल्स में बड़े इंटरव्यू वगैरह आ रहे हैं, तो मुझे भी बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है कि हम हम लोग ये मिलकर ये शो अवार्ड शो करवा रहे हैं, छोटी सी कोशिश कर रहे हैं। और ये मैं बोलना चाहती हूँ कि आगे भी पीकेएस फिल्म क्रिएशन और जीआर शर्मा फिल्म क्रिएशन ये मिलके आगे भी कोशिश करते रहेंगे कि जम्मू की जनता के लिए ये अवार्ड शो लाएं, ताकि जो हमारे जम्मू के कलाकार हैं वो ये डिज़र्व करते हैं। ये ज़रूरी नहीं कि जो बॉलीवुड इंडस्ट्री है या पंजाब इंडस्ट्री कोई भी वो डिज़र्व, जम्मू के कलाकार है जो सीनियर मोस्ट कलाकार है वो बहुत डिज़र्व करते हैं, ये अवार्ड डिज़र्व करते हैं। इसलिए हम ये छोटी सी कोशिश हमारी तरफ से की जा रही है कि हम ये अवार्ड शो जम्मू के जनता के सामने लाएं, ताकि ये, मैं जनता से ये अपील करना चाहती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में अभिनव थिएटर में तीन, तीन बजे, दो, तीन बजे दो अप्रैल को ये शो स्टार्ट होगा और ज़्यादा से ज़्यादा आके हमारे शो को अच्छी तरह से अच्छी बुलंदियों पर पहुंचा सके, ताकि हम आगे भी ये अच्छी अच्छी कोशिशें कर सकें अवार्ड शो लाने के लिए।
Duggar star award 2023 हम सब में से उन लोगों को सामने लाया जाएगा जिन्होंने समाज को एक नई दिशा देने का प्रयास किया है और अपने जम्मू कश्मीर का नाम रोशन किया, चाहे वो कोई भी हो सकता है। इससे हमारे जितने भी आर्टिस्ट हैं, चाहे वो थिएटर आर्टिस्ट है, डांसर है, डायरेक्टर है या एक्टर हैं, उनका मनोबल बढ़ता है। तो इस तरह से एक शुरुआत हुई है। कहते हैं, अकेला ही चला था मैं मंजिल की ओर, लोग मिलते गए, कारवां बनता गया। तो आने वाले समय में इस तरह के कार्यक्रम चलते रहेंगे जो कि आपका मनोबल बढ़ाएंगे। और ज़रूर दो तारीख यानी दो अप्रैल को अभिनव थिएटर में ज़रूर पहुंचिए। अपना डुग्गर अवार्ड के चलते आप लोगों का आशीर्वाद हर प्रोग्राम के लिए बहुत ही अनिवार्य है। अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें ज़रूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।